नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Crompton Greaves Consumer Electricals Limited के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। यहाँ पर रिजल्ट हैं कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं करोड़ में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो है सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। सेकंड नंबर पे जो कॉलम दिया गया है वो जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं सितंबर 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं first number point total income की। सितंबर 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी एक हजार चार सौ एक दशमलव नौ आठ करोड़ की। जून 22 क्वार्टर में ये हुई एक हजार आठ सौ तिहत्तर दशमलव तीन पाँच करोड़ की और सितंबर 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम हुई एक हजार सात सौ सत्रह दशमलव आठ जीरो करोड़ की। तो टोटल इनकम को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इनकम में 23% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी की टोटल इनकम में कमी होते हुए नजर आ रही है। अब देख लेते हैं एक्सपेंसेस को। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। सितंबर 21 क्वार्टर में एक हजार एक सौ नवासी दशमलव जीरो नौ करोड़ के टोटल एक्सपेंसेस थे। जून 22 क्वार्टर में एक हजार छह सौ तिरानवे दशमलव जीरो नौ करोड़ के टोटल एक्सपेंसेस हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में एक हजार पाँच सौ चौंसठ दशमलव पाँच चार करोड़ के टोटल एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें कंपनी के एक्सपेंसेस में 32% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी के एक्सपेंसेस में कमी होते हुए नजर आते हैं। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को। तो बात करते हैं fifth number point profit before tax की। सितंबर 21 क्वार्टर में दो सौ बारह दशमलव आठ नौ करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। जून 22 क्वार्टर में एक सौ तिहत्तर दशमलव आठ सात करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में एक सौ तिरपन दशमलव दो छह करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कमी होती हुई दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी कंपनी के प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम देख लेते हैं सेवेंथ नंबर पॉइंट को, net profit for the period को, मतलब कंपनी के नेट प्रॉफिट को। तो सितंबर 21 क्वार्टर में एक सौ अंठावन दशमलव आठ एक करोड़ के नेट प्रॉफिट थे। जून 22 क्वार्टर में एक सौ पच्चीस दशमलव नौ पाँच करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में एक सौ तीस दशमलव सात एक करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें कंपनी के नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें सिर्फ 4% की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए दिखाई देती है। तो ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट घटे हैं जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में प्रॉफिट बढ़े हैं।
ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करें तो कंपनी का ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस हमें खराब होता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी के ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर रिजल्ट को देखते हैं तो हमें कंपनी के रिजल्ट में काफ़ी कमजोर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। रिजल्ट कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा खराब होते हुए दिखाई दे रहा है। रिजल्ट खराब आए हैं। धन्यवाद।